नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है बहुत अच्छे होंगे। स्वागत है आपका Trigya Travel Vlogs में एक नए वीडियो के साथ। दोस्तों, कई सारे श्रद्धालु हेलीकॉप्टर के द्वारा केदारनाथ की यात्रा करते हैं, तो आज का वीडियो उन श्रद्धालुओं के लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट होने वाला है जो हेलीकॉप्टर के द्वारा केदारनाथ की यात्रा करना चाहते हैं। दोस्तों, चारधाम यात्रा के दौरान केदारनाथ हेली सेवा के लिए इस बार ऑनलाइन टिकट्स की बुकिंग का काम जो है वो IRCTC को सौंपा जा सकता है। ये एक नया चेंज है जो इस साल किया जाएगा। अभी तक जो है हेलीकॉप्टर टिकट्स की बुकिंग GMVM के माध्यम से होती थी, लेकिन इस वर्ष IRCTC को ये कॉन्ट्रैक्ट दिया जा सकता है। IRCTC के पास रेलवे टिकट्स बुकिंग करने का एक बहुत मजबूत सिस्टम है, जिससे कि हेली सेवा के टिकट्स बुकिंग का काम उन्हें दिया जा सकता है। केदारनाथ हेलीकॉप्टर टिकट्स के लिए नए सिरे से टेंडर की प्रक्रिया चल रही है और ऑनलाइन टिकट्स की बुकिंग IRCTC को सौंपने पर विचार किया जा रहा है। दोस्तों, 2020 से सिरसी, फाटा, गुप्तकाशी से 9 एविएशन कंपनीज हेली सेवा का संचालन कर रही हैं, जिसमें कि गुप्तकाशी से केदारनाथ के लिए एरो एयरक्राफ्ट और आर्यन एविएशन, फाटा से केदारनाथ के लिए पवन हंस, चिप्सन एविएशन, थम्बी एविएशन और पिनाकल एयर तथा सिरसा से केदारनाथ के लिए एरो एयरक्राफ्ट, हिमालयन हेली और फिर कैट्रल एविएशन, इनके माध्यम से हेली सेवा को संचालित किया जा रहा था। उत्तराखंड नागरिक उड्डयन विकास प्राधिकरण यूकाटा केदारनाथ हेली सेवा के लिए इस बार भी 9 कंपनीज के साथ में हेली सेवा के लिए 3 साल का कॉन्ट्रैक्ट कर रही है और कॉन्ट्रैक्ट की प्रोसेस पूरी होने के बाद अप्रैल से हेली सेवा की ऑनलाइन टिकट्स की जो बुकिंग है वो शुरू हो जाएगी। तो ये आपके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है कि अप्रैल से kedarnath yatra शुरू होने के 15 दिन पहले से हेली सेवा की ऑनलाइन बुकिंग शुरू कर दी जाएगी। दोस्तों, आपके लिए एक जानकारी और है, वो यह है कि इस वर्ष हेलीकॉप्टर की टिकट के किराए में 15 से 20% की बढ़ोतरी हो सकती है। बीते 3 सालों से हेलीकॉप्टर की टिकट्स में कोई भी बढ़ोतरी नहीं हुई है, तो इस बार शायद 15 से 20% जो है हेलीकॉप्टर की टिकट्स के किराए में बढ़ोतरी हो जाए। दोस्तों, हेलीकॉप्टर सर्विस से जुड़ी एक और जानकारी आपके लिए वो ये है कि गुप्तकाशी, सिरसी, फाटा, यहाँ से जो हेली सेवा है वहाँ से यात्रियों की भीड़ बहुत अधिक हो जाती है। तो इस यात्रियों की इस भीड़ को देखते हुए इस बार सरकार देहरादून के सहस्त्रधारा से भी हेली सेवा शुरू कर सकती है। अभी तक सहस्त्रधारा से चार्टर्ड हेलीकॉप्टर की सुविधा यात्रियों को उपलब्ध है, जिसमें कि हेलीकॉप्टर का जो किराया है वो 3 लाख रुपए से भी अधिक होता है। यदि एविएशन कंपनीज तैयार हो जाती हैं और सरकार के साथ उनकी बात हो जाती है तो देहरादून से भी हेली सेवा इस वर्ष शुरू हो सकती है।
दोस्तों, आपके लिए हेली टिकट्स की बुकिंग से रिलेटेड एक और अपडेट है और वो यह है कि केदारनाथ धाम के लिए हेली सेवाओं की टिकट्स की बुकिंग पूरी तरह से इस वर्ष ऑनलाइन होगी। अभी तक व्यवस्था यह थी कि 70% बुकिंग ऑनलाइन होती थी व 30% बुकिंग ऑन the spot यानी कि मौके पर की जाती थी। लेकिन इस वर्ष 2023 से इस व्यवस्था को पूरी तरह से ऑनलाइन किया जा रहा है, यानी कि सभी टिकट्स ऑनलाइन ही बुक करनी होगी। 30% टिकट्स की बुकिंग रेलवे की तत्काल व्यवस्था के अनुसार होगी। जो यात्री गुप्तकाशी, सिरसी, फाटा यहाँ के हेलीपैड्स पर पहुँच जाएंगे, वहाँ पहुंचकर बुकिंग करना चाहते हैं, उन्हें उसी दिन IRCTC की वेबसाइट से तत्काल ऑनलाइन बुकिंग के माध्यम से टिकट्स जारी किए जाएंगे। यह व्यवस्था पहले आओ पहले पाओ के आधार पर की जाएगी। तो इस वर्ष आपको ये ध्यान रखना है कि सारी ही टिकट्स की बुकिंग जो है वो ऑनलाइन होगी। दोस्तों, चारधाम यात्रा के दौरान केदारनाथ हेली सेवा के लिए तीर्थ यात्रियों को बहुत परेशानी झेलनी पड़ती है। ऑनलाइन टिकट्स की बुकिंग होने के बाद भी यात्रियों को लंबा इंतजार करना पड़ता है। यात्रियों की शिकायत भी रहती है कि तय किराए से अधिक रेट्स पर टिकट बेचे जाते हैं। इसे देखते हुए इस बार हेली सेवा की जो टिकट्स बुकिंग है उसकी जिम्मेदारी IRCTC को सौंपी जा रही है। तो उम्मीद है, सरकार को पूरी उम्मीद है कि हेलीकॉप्टर टिकट्स की कालाबाजारी पर रोक लगेगी। हेली सेवाओं से जुड़ा हुआ यह जो अपडेट है वो आपके लिए काफ़ी इन्फॉर्मेटिव रहेगा और उम्मीद है यह वीडियो आपको पसंद आएगा। इसमें दी हुई जानकारी आपके लिए काफ़ी यूज़फुल होगी। तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा और चैनल को अभी तक यदि आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आपका सब्सक्रिप्शन, आपका लाइक हमें बहुत मोटिवेट करता है। तो दोस्तों, आने वाले वीडियोस में केदारनाथ यात्रा और चारधाम यात्रा से संबंधित जो भी अपडेट्स होंगे वो हम आपके लिए अपने चैनल पर लेकर आते रहेंगे। तो हमारे साथ बने रहिए। मिलते हैं अगले वीडियो में।